English से रिलेटेड सभी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी क्लिक करें फॉर मोर इन्फॉर्मेशन।
नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास वन। क्लास वन के बच्चों के लिए मैं वीकली मतलब week wise day by day मैं Grammar के जो English से रिलेटेड आपके टॉपिक्स होते हैं उसको मैं डिस्कस करने की कोशिश करूंगा ताकि आपको आसानी हो समझने में। अगर आप पेरेंट हैं अपने बच्चे को समझाइए, बताइए इस तरीके से जिस तरीके से मैं बता रहा हूँ। और इस वीडियो के डिटेल में आपको इस पेज का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आकर देख सकते हैं। Monday है, Monday से फ्राइडे तक ये चलेगी, फिर सैटरडे को पूरा रिवीजन होगा, संडे को छुट्टी एक तरीके से। हाँ, तो संडे को छुट्टी रहेगा, सैटरडे को हम रिवीजन करेंगे पूरा जितना हमने वीक में पढ़ा है पाँच दिन। इस तरीके से हम रेगुलर कम से कम तीस पैंतीस वीक तक आपको कोशिश करेंगे पढ़ाने की, मतलब कुल मिला जुला के दो सौ दो सौ से ढाई सौ दिन के बीच में पढ़ाने की कोशिश की जाएगी। चलिए देखा जाए अब वर्ड मीनिंग समझा जाए, मतलब इसको पूरे पेज को समझा जाए। क्या लिखा है, पहले अपना नाम लिखिएगा, अपने अगर आपके पेरेंट्स हो तो अपने बच्चों को रफ कॉपी लीजिए, उस पर आप नाम लिखवाइए, उसको डेट डाली Monday और वन लिख दीजिए, वन मतलब पहला वीक। क्या लिखा है, find the sentence circle it. मैं सर्किल नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको ये आपको कह रहा हूँ सर्किल करने के लिए। क्या लिखा है, आपको पहले फाइंड सेंटेंस, सेंटेंस पकड़ना होगा और सर्किल करना होगा, ठीक है। अब कोशिश करवाइए अपने बच्चों को कि बोलिए कि अपने से, अपने मन से आपको जो सेंटेंस सही लगता है उसको आप पढ़िए। जैसे द डॉग इज़ बार्किंग, ये आपको लग रहा है सेंटेंस है कि फजी द कैट, ये आपको लग रहा है सेंटेंस। आपको इसमें से कौन सा सेंटेंस लग रहा है आप उस पर सर्कल कर दीजिए। जैसे अगर आपको वन सर्किल लग रहा है तो वन पे कर दीजिए। आपको आ, आ, मतलब वन का जो सेकंड पार्ट है फजी द कैट, आपको वो सर्किल वो सही लग रहा है तो आप उसको सर्किल कर दीजिए, ठीक है ना। ठीक, वैसे मैं बता दे रहा हूँ पहला वाला सही होगा, द डॉग इज बार्किंग। ये क्या है, ये कंप्लीट सेंटेंस है। कंप्लीट सेंटेंस मतलब क्या होता है, जो पूरी मीनिंग दे, वो सेंटेंस जो पूरी मीनिंग दे, या वो group group of word. Sentence किसे कहते हैं, ग्रुप ऑफ वर्ड, इसका मतलब होता है कंप्लीट मीनिंग। तो जो कंप्लीट मीनिंग देगा उसे हम सेंटेंस कह देंगे। तो डॉग इज बार्किंग, ये पूरा मतलब है कि कुत्ता भौंक रहा, भौंक रहा है। अब देखो, which word is spelled correctly, इसमें से कौन सा वर्ड सही लिखा हुआ है, या अपने बच्चों को दिखाइए, बताइए या खुद लिख के बताइए। बोक, बी ओ के, बी ओ ओ ओ के या बी यू के या बी ओ यू के, इसमें से कौन सा वर्ड सही है बताइए मुझे। उसको आपको सर्कल कर देना है या उसको आपको सही बताना है इसमें से कौन सा सही है। तो सेकंड वाले का कौन सही है, बी ओ ओ के सही है। बुक, बुक मतलब किताब, बी ओ ओ के, बुक मतलब किताब। फिर लिखा make two words in the N family. N family क्या होता है, पढ़ा है आपने? वो वो वर्ड जिसका अंत ए एन से हो, वो ध्यान सुनो, वो वर्ड जिसका अंत ए एन से हो, जैसे मैन है ना, मैन होता है एम ए एन मैन, होता है तो यहाँ आप लिख दोगे मैन, ठीक है ना। फिर क्या होता है, और याद करिए और क्या होता है, P A N pan, pan मतलब वो जिस पे हम लोग रोटी बनाते हैं ना, आप, आप मम्मी से पूछोगे इस पे रोटी बनता है, या मार्केट में जाते हो आप देखते हो जिस पे ऑमलेट बनता है, तो उसको हम पैन कहते हैं। उस बर्तन को हम क्या कहते हैं, पैन कहते हैं, ठीक। तो तीसरे वाले में जो दो है, दो, दोनों का मैं बता दे रहा हूँ। पहला वाला हो गया, पहला वाला आप हो गया, क्या रहेगा पहला वाला, man, M A N man, man मतलब आदमी। और जो दूसरा वाला है pan, P A N pan, ध्यान देना पी ई एन पैन नहीं, पी ए एन पैन। इसका मतलब होता है वो जो हम तावा बोलते हैं, तावा जैसा होता है, उसको हम पैन कह सकते हैं, जिसमें हम रोटियां या ऑमलेट बनाते हैं। फिर लास्ट में write your first and last name, अपना पहला और आखिरी नाम लिखिए। मान लीजिए कई लोग का नाम ऐसे होता है ना, मान लो आपका नाम है पल्लवी, पल्लवी सिंह, तो आपका पहला नाम क्या है पल्लवी, और आपका दूसरा नाम, आखिरी नाम क्या है, लास्ट नेम क्या है सिंह, तो पल्लवी सिंह। तो ये आप लिखिए, या अगर आपके पास मतलब आप पेरेंट हो तो अपने बच्चों को ये ज़रूर बताइए कि ऐसे लिखना चाहिए, ज़रूर लिखें, इससे आपका बहुत फ़ायदा होगा, ज़रूर लिखें, ठीक है ना। और अपने अपने बच्चों को ज़रूर बताएं अगर आप पेरेंट हो तो, और कंटिन्यूस लगे रहें, क्योंकि अब आपको नेक्स्ट डे ट्यूसडे को सेकेंड पार्ट इसका बताया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें जिनके जिनके बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। आपने वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching this video.